शादी की कुछ दिन पहले एक लड़की एक स्टेंजर के करीब आगे पर उस टेंजर अपसे सूथा अपनी लाइफ से अब वो उसे जाने नहीं देना चाहता इसे एक तीम के साथ आज के हमारी मुवी ब्रोकन वाउस ए 2016 की एक हॉलिवूड थ्रिलर मुवी आती है अगर आप करना चाहती थी पर उसे लगता है कि वो वीक है इसलिवाफ करेती है इसके बाद एक राद व अपनी फ्रेंडिक्स के साथ शादी के पहले पार्टी करने के लिए आई हुए थी उसके नजर यहां के बार्टेंडर पैटरिक पर पढ़ती है पैटरिक बहुत एंसम था और टारा उसे भी अच्छी लगती है फ्रेंड्स में से ड्रिंक्स लाने के लिए कोई जाने वाला था तो टारा कहती हूं उसे पैटरिक से बात करनी थी टारा को स्टेर करने लग गया तैरा मैं उसे बुछती है तो पैटरिक कहता है कि मुझे लगता है कि अगर एक पल भी मैंने तुमसे नजर हटाए तो तुम गायब हो जाओगी एक दूसरा कस्टमर अपने लिए ड्रिंग और करना चाहता था पैटरिक उस पर थोड़ा भी ध्यान नहीं देता तो इस वज़े से बहुत ज़्यादा गुस्सा हो गया तो पैटरिक ने उसके कान में कुछ कहा और वहास हो चला किया इससे हमें पता चलता है कि पैटरिक बहुत ही डेंजरस है उसने फिर डारा और उसके फ्रेंड के लिए फ्री दिंग्स दिया तो फ्रेंड ने कहा कि तुमारा ले लेता है अपना नंबर उसने फिट कर दिया और एक मिस कॉल दे दिया तरह ने कहा कि मुझे अब चलना चाहिए अगली दिन पैटरिक उसे बहुत कॉल करता है पर टारा पिक अप नहीं करती है उसकी शादी फिक्स है ऐसा वैसा वह कुछ भी नहीं करना चाहती बहले उस किस कर लेता है उसके बाद यह दोनों इंटिमेट हो गए सुबहा उने पर टारा पैटरिक से बुछ थी कि मेरे कपड़े का आया पैटरिक ने उसे धोग कर सुखा दिये थे पैटरिक के खुद के कपड़ों में सिर्फ एक सूट वेगरा ऐसा ही कुछ था वो टारा से दिये रियाएंज किया उसका फोन उसे कही भी नहीं मिल रहा उसके फ्रेंड कॉल करने की कोशिश कर दिया तो पैटरिक के घर पर हम उसका फोन देख सकते है टारा पने फ्लाइट के लिए लेट हो रही थी तो जल्दी से चली गई गराने पर उसका फ्यांसे माइकल फूल लेकर उसके लिए वेट कर रहा था उसे देखकर उसे बहुत खुशी होती है टारा के फ्रेंड डेबरान ने उसे समझाया कि उस रात जो भी हुआ इसके बारे में कभी भी अपने फ्यांसे को पता ना मत टारा वे इस बात को समझ सकती है फ्रेंड की जाने के बाद माइकल कहता है कि हम सस्वोश में थोड़े दिन नहीं मिल सकते टारा को बहुत सारी वेडिंग की प्लैनिंग करनी थी तो इस वज़े से वो माइकल से नहीं मिल सकती पैटरीड ने टारा के फोन में उसके वेडिंग की प्रिपरेक्शन के लिए क्या क्या करना है इसके सारी लिज्ट देखिए वो टारा से डारेकली प्यार करने लग या था ये बात वो कैफे की वेटर को भी गहता है सब कुछ वेडिंग की तैहरी चल रही थी पर फिर भी माइकल को टारा से आज रात मिलना था पहले तो टारा उसे मना करती है पर माइकल ने उसे मना ही लिया वो शाम में उसके घर पर उसे पिक अप करने के लिए आने वाला है टारा आज भी पैटरिक के बार में सोच रही थी उसने जो भी क्या इस के लिए उसे बहुत बुरा लगता है वो बहुत रोती है अपना काम ख़दम करकर वो घर पर आई गरवर वाइन ओपन की हुई थी और दो ग्लासेस पड़े हुए थे उसे लगा कि उसे पिक अप करने के लिए माइकल आया हुआ है तुसे ढूंटी ढूंटी ओ नीचे आके शावर से आवाज आ रहा था तो अंदर वो चली आती है पर उसे डारेकली शौक लगा जब शावर से पैटरिक बाहर निकलता है अपनी सीटी शोड कर वो डारेकली टारा की सीटी में आ चुका था टारा कहती कि जल्दी से यहाँ से चले जा वरना मैं पुलिस को कॉल कर दूँगी आखिर तुमने मुझे ढूंडा कैसे पैटरिक कहता है कि तुम्हारा फोन मेरे पास था मुझे लगा कि हम दोनों को बात करनी चाहिए टारा कहती कि मुझे तुमसे कुछ भी बात नहीं करने मेरा फियांसे जल्दी यहाँ पर बहुच जाएगा तुम यहाँ से चले जाओ पैटरिक को लगता था कि उसके लिए टारा अपने फियांसे से ब्रेक अप कर लेगी टारा उसे बता देती है कि उनकी बीच में कुछ भी नहीं है पैटरिक इस बात को मानने के लिए रेडी नहीं था तो यह माइकल नीचे आ गया टारा उसके आवास सुनकर डर जाती है उनने पैटरिक से कहा कि जल्दी यहाँ से चले जाओ पर हो माननी रहा था टारा फिर उसे कल मिलने के लिए मान गए माइकल और टारा फिर डिनर के लिए जाते है पर टारा उसे कुछ भी बात नहीं कर रही थी इस बात के लिए उसे सौरी कहती है माइकल कहता है कि मैंने जो भी किया वो सिर्फ एक बार की बात थी हमारे बीज में जो भी है मैं इसे बरबात नहीं करना चाहता तुमसे बहुत प्यार करता हो क्या तुम्हें हमारे मैरेज के बारे में कुछ डाउट सारे है तैरा कहती कि ऐसा कुछ भी नहीं है तो उसे प्यार करती है उसी से शादी करना चाहती यह जैसे टरोबं ने पैट्री को प्राउमिस के आथ कि कल वो उसे कैफने मिलेंगे तो उसी फिद्ध में ही पैट्री जाकर उसके बाहर वेट करने लग ज़से लेने के लिए देवर आ के ऐसे को मुझे कुछ और काम है मुझे वहाँ पर जाना पड़ेगा पैट्रिक इमेजिन करता है कि टैरा उसके पास आई उसे कहती कि मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ पर यह सब सिर्फ एक इमेजिनेशन ही थी एक्चुल में डेबरा ने जब टैरा से पूछा कि आज तुम क्या काम करने वाली हो तो टैरा ने कहा मैं पैट्रिक से मिलने वाली हूँ वो कल मेरे घर पर आ गया था डेबरा कहती कि ऐसी गलती मत करना अगर तुम उसे मिलने के लिए जाओगी तो हमेशा तुम्हें वो ब्लैक मेल करता रहेगा पैट्रिक उसका दिन भर वेट करता रहा टैरा के फोन में उसके और माइकल की सब सुनकर डायरेकली शौक लगता है वो हर जगा पर कॉल करने लग गए इंकि गार्डन को कॉल लगनी रहा था खुछ जाकर उन्हें उनसे बात करने पड़ेगी ये बड़ा ट्रबल हो सकता था पर टैरा और उसकी फ्रेंड ने सबको कॉल करकर इसे टाल दिया गार्डन क उसका पूरा नाम भी पता नहीं था फ्रेंड ने कहा कि हमें उसके बारे में इन्फॉर्मेशन निकलवानी चाहिए शायद उसने ये सब चीज़े पहले भी की है हमें सावधान रहना पड़ेगा वो एक प्राइवेट इंवेस्टिकेटर को जानती थी तो पैट्रिक की पी पीचा है वो जब छोटा था तो अपनी बेबिसीटर से प्यार करने लगया था उसका बेबिसीटर ने उसे मना किया तो उस ने घर को आउग लगा दी थी भीवीशिटर ने उसे बचा लिया पपर खुद की उसकी डेथ हो गहीई थी से बाद पैट्रिक को में डाल दिया ग टारा पैट्रिक की खिलाव लीगल एक्शन ले सकती है पर उसके कुछ भी फरक नहीं पड़ेगा इन्वेस्टिकेडर कहता है मुझे पैट्रिक को हेंडल करने दो उसे खुद जाकर समझा देगा इसके नेक सीन में पैट्रिक टारा के सिस्टर की हाँ पर पहुँच गया वो ह पैट्रिक पूछता है क्या तुम्हारी सिस्टर स्वेगरा पी है इसके बाद उसने उससे नाम पूछे तो टारा की सिस्टर गए थी है तुम बहुत क्रिस्चन्स पूछते हो टारा की सिस्टर एमिली को यहां सी जाना था पर पैट्रिक से मिलकर उसे अच्छा लगा था य माइकल एमिली की पैरेंट से बात कर रहा था तो भी पैट्रिक उसे डिस्टब कर देता है उसने कहा कि मुझे टारा के बारे में तुमसे बात करनी है वो गहता है कि टारा ने तुम्हें हमारे बारे में नहीं पता है तुम्हें उसे मेरे बारे में पूछना चाहिए माइकल को वो इग्नोर कर देता है वो टारा से शादी करने के लिए बहुत शूर है रात में पैटरिक ने टारा को धंगाने के लिए एमिली की फोटो टारा को भीजती है टारा जाकर एमिली से बात करती है कहती कि पैटरिक से जरा दूर है न तो तुम्हारे लिए अच्छा नहीं है एम वेडिंग वाउस है वो डारेटली तीन नोटपैड भर देता है वो इमेजिन कर रहा था कि टैरा उसके पास ही है वो उससे गहता है कि जब मैं तुम्हें वेडिंग वाउस दिखाऊंगा तो तुम्हें पता चलेगा कि मैं तुमसे कितना प्यार करता हूँ रात मैं माइकल ट इसने अपने वेडिंग वाउज लिखे नहीं थे और वो टैरा को प्रॉमिस करता है कि मैं इनके बारे में बहुत सोच रहा हूँ गर आने के बार टैरा को पैट्रीक के वाउज मिलते है वो इसे पढ़ती भी नहीं और डिरीटली चला देती है यह जलाते हूँ पैट्रीक उसे उपर से देख रहा था अगली सुबा माइकल टैरा से मिलने के लिए है टैरा चाहती थी कि उससे सब कुछ बता दे और माइकल कहता है कुछ भी बोलो मन्त हमारे पास्ट में जो भी हुआ उस सब चीज़े हमें छोड़ देनी चाहिए और हम फ्यूचर पर फोकस करते है टैरा ने जो भी किया हो माइकल को इससे कुछ भी फरक नहीं पड़ता यह बात सुनकर टैरा उसे गले लगा लेती है अगली दिन टैरा की वेडिंग में पैट्रिक वेटर बनकर घुस किया वो जाकर एमिली से बात कर रहा था पर यह बात डेबरा ने नोटिस कि पैट्रिक इस बात से बहुत ही गुसा हो गया था रात में डेबरा जब घर पर आती है तो उससे गहता है कि मुझे तुमसे कुछ बात करनी है उसने गुसे में उससे डारेक्ली मार दिया उसे डेबरा से पता चल गया था कि टारा और माइकल कहा पर हनीमून के लिए गया है वो दोनों बीच के पास अपना हनीमून एंज्वाइ कर रहे थे रात हो चुकी थी तो मैनेजर उनके पास आकर गयता है कि रात बहुर में यह हूँ और कोई भी स्टाफ नहीं आप मुझसे कुछ भी पूछ सकते हो रात में अचानक से पूरे होटेल की लाइट चली के यह पैट्रिक नहीं किया था टारा और माइकल बहुत ही खुश थे टारा को ज़रा थंड लग रही थी तो माइकल उसके लिए स्वेटर लेने के लिए किया तो भी पैट्रिक अचानक से उस पर हमला कर देता है इन दोनों में बहुत फाइट हुए पर पैट्रिक ने एक पत्थर लेकर माइकल को बहुश कर दिया पैट्रिक उसे घसीट घसीट तो होटेल में लेकर आया था टारा के पीछे उसे आता है उसे लगा कि हो माइकल ही है पर पैट्रिक है उसे देखकर वो बहुत ज़्यादा डर जाती है पैट्रिक ने कहा कि तुम्हारा हस्बन मर चुका है वो अब गुसे में टारा को भी मार देने वाला था पर टारा ने नीचे की लखड़ी उठाए उसे आग लगा दी पैट्रिक बचपन से आग से डरता था तो वहाँ से भागने लग लग गया टारा माइकल को ढुड़ने के लिए होटेल में आई और वो अब भी जिन्दा है वो दोनों यहाँ से निकल रहे थे पैट्रिक बाहर माइकल को अकेला नोटिस करता है उसने बूचा कि टारा का है उसे मार ही देने वाला था तो यह बी टारा पीछे से आई और रस्ती लेकर पैट्रिक का गला घोट देती है यह दोनों माइकल से बच गए थे माइकल को टारा होस्पिटल में एड्मिट कर देती है उसके खुद पर भी टेस्ट हुई थी तो टारा को डॉक्टर से पता चला क्यों प्रेइंड है टारा रियलाइस करती है यह शाहिद यह बेबी पैट्रिक का है उसने जो भी क्या इसके कंसिक्वेंसे उसे वन वे और अनातर भुगत नहीं पढ़ेंगे इसी के साथ यह मुवी एंड हो जाती है इसके उन्होंने एक ओपन इंडिंग रही अगर आपको एक्स्पेंशन अच्छा लगता है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा बहुत सारे मुवीज लेकर आतर है तो प्लीज चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकों नहीं मत भूलियेगा हम विर से मिलेंगे और एक निवीज के साथ तब ते के लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिया